हेलो साथियों, नमस्कार, वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज दूसरा दिन है हमारा SELF STUDY PLAN का, सारथी बैच का। और जैसे कि आप लोगों को पता है कि हम आपको डेली कुछ टॉपिक देते हैं। सुबह चार बजे ये टॉपिक आप लोगों को मिल जाते हैं। आप दिन भर इन टॉपिक्स को तैयार करते हैं और शाम को आठ बजे से ग्यारह बजे तक हम इन टॉपिक्स पर डिस्कशन करते हैं। कंप्लीट डिस्कशन होगा पूरे कोर्स का। अंतिम पचास दिनों की रणनीति है। यदि आपने कोई तैयारी नहीं की और आपको ये लग रहा कहां से पढ़े हम, तो आपके लिए दिशा बैच है। दिशा बैच की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। दिशा बैच हमारे एप्लीकेशन exam drishti से परचेज कर सकते हैं। केवल ट्रिपल नाइन में, यानी नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको दिशा बैच मिल जाएगा। इसमें सी सेट मिलेगा, जीएस की क्लासेस मिलेंगी और साथ साथ में टेस्ट सीरीज मिलेगी। तो ये तो हो गई बात दिशा बैच की और पढ़ने की। अब बात यह है कि डे टू में आपको क्या क्या पढ़ना है, आज कौन कौन से टॉपिक पढ़ना है। तो लिख लीजिए आप सभी लोग टॉपिक। आज को जो टॉपिक होने वाले हैं वो होने वाले हैं आपके, एक तो स्टेट एंड यूटीज, पहला टॉपिक लिखेंगे स्टेट्स एंड यूटीज, यानी ये पॉलिटी के टॉपिक अभी चल रहे हैं। तो स्टेट्स एंड यूटीज यानी राज्य और जो है केंद्र शासित प्रदेश या संघ शासित प्रदेश। दूसरा टॉपिक लिखेंगे नागरिकता, नागरिकता। और तीसरा टॉपिक जो है वो बहुत बड़ा टॉपिक है, वो है मौलिक अधिकार, ठीक है। और इन तीनों टॉपिक को लेकर के मौलिक अधिकार, तीनों टॉपिक को लेकर हम लोग कल डिस्कशन करेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट। और जो हमारा प्रियम्बल है, चूंकि आप आज पढ़ चुके होंगे और यदि पढ़ चुके हैं तो हम उसका कल डिस्कशन में प्रियम्बल को भी शामिल करने की कोशिश करेंगे। तो ये चार टॉपिक हम कोशिश करेंगे कि कल आपके कंप्लीट हो। उम्मीद है कि आपको ये प्रोग्राम अच्छा लग रहा होगा। CURRENT AFFAIRS हम शाम को दस बजे से ग्यारह बजे तक कर रहे हैं। सो जो भी स्टूडेंट है जो CURRENT AFFAIRS करना चाह रहा है तो दस बजे से ग्यारह बजे CURRENT AFFAIRS की क्लास देख सकते हैं, ठीक है। और जो भी स्टूडेंट है जो इस प्रोग्राम को फॉलो कर रहा है, ये लास्ट फिफ्टी डे प्रोग्राम है, कंटिन्यू आप फॉलो करते रहिए, एग्जाम में सिलेक्शन पक्का होगा। बस कंटिन्यू इस प्रोग्राम को करते रहिए। ये SELF STUDY प्रोग्राम है, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। और हाँ देखिए, महत्वपूर्ण बात है ना, ये SELF STUDY प्रोग्राम है, आपको ना तो इसके लिए कोई पे करना ना कुछ करना है। आप लेकिन एक काम कर सकते हैं, इस प्रोग्राम को रेगुलर करके सिलेक्शन ले सकते हैं। अब ये प्रोग्राम रेगुलर और क्लासेस कैसे मिलेंगी, तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो आपको सारी क्लासेस के नोटिफिकेशन आते रहेंगे। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।